नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक ऐसी चीज़ का ट्रीटमेंट हम आपको बताने वाले हैं जो कि एक ऐसी बीमारी है जो ख़ास तौर पर बहुत दर्दनाक होती है। दोस्तों, ये बीमारी एक ऐसी बीमारी है जो जिसको होती है वही जानता है कि कितना दर्द उसे सहन करना पड़ता है। ना ठीक से खाया जाता है, ना ठीक से पिया जाता है। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं मुंह के छालों के बारे में। अब दोस्तों, दो टाइप के इंसानों को muh ke chale होते हैं। एक वो इंसान जिसे कभी कभार मुंह में छाले होते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे रेमेडी बताने वाले हैं, बहुत ही आसान घरेलू उपाय बताने वाले हैं जो कि उन लोगों के लिए तो बहुत ही इफेक्टिव होंगे जिनको कभी कभार muh ke chale होते हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर हम वीडियो की शुरुआत में आपको ये ज़रूर बता देते हैं कि जिन लोगों को बार बार muh ke chale होते हैं उनको इसके कारणों के बारे में जानना काफ़ी ज़रूरी है। दोस्तों, आप अगर उन लोगों में से हैं जिन्हें बार बार muh ke chale होते हैं तो आप खुद गौर करें, खास करके अपने खान पान पर विशेष ध्यान दें कि कहीं आप ज़्यादा मिर्च मसाले वाला खाना तो नहीं खा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप ज़्यादा मिर्च मसाले वाला खाना डेली बेसिस पर खाते हैं तो आपके पेट में अंदर से बहुत ज़्यादा गर्मी उफान उफान मारेगी, जिस कारण सबसे ज़्यादा मुंह के छालों की प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। तो ऐसी सिचुएशन में दोस्तों ठंडी चीज़ों का ज़रूर सेवन करें। जितनी ठंडी चीज़ों का आप सेवन करेंगे उतना ही muh ke chale आपसे दूर होंगे। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको बहुत ज़्यादा बहुत पूरे मुंह में छाले होते हैं, गले में छाले होते हैं और बार बार होते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिनके माध्यम से आप मुंह के छालों को ठीक कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं वो तरीके कौन कौन से हैं। दोस्तों, पहला तरीका आता है लहसुन का इस्तेमाल करके। जी हाँ, छालों के इलाज के लिए लहसुन बहुत ही कारगर है। दो से तीन लहसुन की कलियां लेनी है आपको और इन कलियों का एक पेस्ट बना लेना है। अब इसको यूज़ कैसे करना है जानते हैं। दोस्तों, इस पेस्ट को आपको छाले जहां पर आपके हो रहे हैं वहां पर आपको लगाना है और लगाने के 15 मिनट तक इसको ऐसे ही रखे रखना है और 15 मिनट बाद इसे धो लेना है। दोस्तों, लहसुन में हम बता दें कि एंटीबायोटिक गुण होते हैं जो कि छालों को ठीक करने में बहुत हेल्पफुल होते हैं, इसलिए यह नुस्खा कारगर काफ़ी ज़्यादा साबित होता है। अब बात करते हैं दूसरे उपाय की। दोस्तों, आप में से बहुत कम लोग जानते होंगे टी ट्री ऑयल के बारे में। जिन लोगों को पता है अच्छी बात है, लेकिन जिन लोगों को पता नहीं है हम बता देते हैं, टी ट्री ऑयल आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, दरअसल टी ट्री ऑयल में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो कि छालों के ऊपर इन्हें लगाने से छालों में काफ़ी ज़्यादा आराम देखने को मिलता है और छाले दूर हो जाते हैं। दोस्तों, आपको एक दिन में तीन से चार बार इसे छाले वाली जगह पर लगाना है। टी ट्री ऑयल से आपके छाले बहुत जल्द खत्म होने लगेंगे। बात करते हैं तीसरे उपाय की। दोस्तों, तीसरा उपाय है बर्फ से सिकाई का। जी हाँ छालों पर ठंडी चीज़ लगाने से बहुत ज़्यादा जल्दी फ़ायदा देखने को मिलता है। ऐसे में दोस्तों छालों के ट्रीटमेंट में बर्फ बर्फ़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। साथ ही ये आपकी छालों के अलावा दर्द और सूजन को भी कम करने में आपकी मदद करता है। तो आप बर्फ़ भी प्रभावित जगह पर लगा सकते हैं, उससे भी छाले ठीक होते हैं। अब बात करते हैं चौथे उपाय की, जो कि है दूध का। जी हाँ दोस्तों, दूध में कैल्शियम मौजूद होता है जो वायरस से लड़ने का काम करता है। साथ ही हीलिंग प्रोसेस को भी सक्रियता से यह भाग लेता है। दोस्तों, आपको इसका इस्तेमाल किस प्रकार करना है? दोस्तों, आपको ठंडे दूध में रुई भिगोकर प्रभावित जगह पर लगानी है। इससे आपको छालों में काफ़ी ज़्यादा आराम देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं आखिरी उपाय की। दोस्तों, आखिरी उपाय है एलोवेरा का इस्तेमाल। जी हाँ दोस्तों, एलोवेरा के इस्तेमाल से प्रभावित जगह की जलन कम हो जाएगी। साथ ही एलोवेरा में मौजूद रासायनिक पदार्थ जख्म को जल्दी भरने का भी काम करते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में छालों के इलाज में एलोवेरा भी बहुत इफेक्टिव साबित होता है। आप एलोवेरा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे कुल मिला के पांच तरीके जिसकी मदद से छालों को, छालों के दर्द को कम करने में और छालों को दूर भगाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल ये साबित होते हैं। आप इनमें से किसी का यूज़ कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल कर सकते हैं छालों को दूर भगाने में। तो यही थी दोस्तों मेरी आज की वीडियो और जानकारी आप लोगों के लिए। अगर आपको वीडियो और जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।